Hello guys, welcome to Jupiter Classes. आप सभी का स्वागत है यहाँ पर Food Science and Processing जो आपका लेक्चर नंबर फिफ्टी फोर था, जिसका आपका MCQs जो हैं uh, वो छूट गए थे MCQs की वीडियो, तो उसकी MCQs की वीडियो है ये, ठीक है। इसमें हम ट्वेंटी MCQs डिस्कस करेंगे यहाँ पर Food Science and Processing के लिए, जिससे uh, कुछ अगर जो रह गया होगा तो MCQs से जो है आपका वो भी क्लियर हो जाएगा और आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपको कैसा कैसे कैसे MCQs जो हैं वो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। आ, सबसे पहले तो सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस और डिले जो इसका हुआ, जो लेक्चर नंबर 54 के जो MCQs की जो वीडियो थी, ठीक है, मैं भूल गया था इस वीडियो को डालना, तो मैं स्किप कर दिया था, तो मैंने सोचा कि अब लास्ट में डाल ही देंगे, ठीक है। तो इसके बाद जो आपकी वीडियो रहेगी वो रहेगी आपका लेक्चर नंबर 56 जो था आपका फूड एंड पर्सनल हाइजीन, उसकी MCQs की सीरीज आ जाएगी, वीडियो जो 20 MCQs की है, और उसके बाद ये पूरा सफ़र जो है यूनिट फाइव का ये खत्म हो जाएगा। ज़्यादा देरी ना करते हुए चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन यहाँ पर पूछ रहा है, what is the primary purpose of blanching in food processing. Blanching का मतलब एक हिसाब से हम कह दें बॉइलिंग, ठीक है, जिसमें जो सब्जियां वगैरह जो हैं उनको बॉइल्ड वाटर में जो है वो इमर्स किया जाता है, ठीक है। तो ब्लांचिंग का यहाँ पर प्राइमरी पर्पस क्या होता है फूड प्रोसेसिंग में, तो इनएक्टिव करना एंजाइम्स को, एंजाइम्स को इनएक्टिव करना, ठीक है। एंजाइम देखो, एंजाइम क्या है, रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। तो जब हम उनको क्या करेंगे, फूड को बॉइलिंग वाटर में या स्टीम में डालेंगे तो एंजाइम्स डीएक्टिवेट हो जाएंगे, जिसकी वजह से जो कलर है फूड का, ठीक है, यहाँ पर प्रोसेसिंग की बात हो रही है, सबसे पहले ये याद रखना, घरेलू चीजों की बात नहीं हो रही, यहाँ पर प्रोसेसिंग की बात हो रही है। Processing is only done when the food is prepared for long term, long term और, और फॉर पैकेजिंग, जैसे कि आपकी फैक्ट्रीज वगैरह जो होती हैं, ठीक है, जो फूड फूड पैकेजर्स जितने भी होते हैं उनके पास जो है ये एक पर्पस, एक प्रोसेस होती है ब्लांचिंग, ठीक है, ये करी जाती है वहां पर, ठीक है। तो हम घरेलू तौर पे देखें तो हम खाने को ऐसे भी बॉईल करते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या है, इसको इसकी प्रिजर्वेशन की बात हो रही है, प्रोसेसिंग की बात हो रही है फूड की, ठीक है। तो इसमें क्या है, कलर्स, फ्लेवर और न्यूट्रिएंट्स जितने भी हैं, जब भी हम स्टोरेज करेंगे उनकी और या फर्दर प्रोसेसिंग करेंगे तो उस टाइम पे ये एक दो चीजें जो हैं ये प्रिजर्व हो जाएंगी, ठीक है। तो इसलिए जो एंजाइम्स हैं उनको इनएक्टिव करने के लिए ब्लांचिंग प्रोसेस जो है वो करी जाती है, ठीक है। ये इसका प्राइमरी पर्पस है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
अगर पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अगर कोई स्टूडेंट जो है, अगर किसी को आंसर्स पता है, ठीक है, अगर आंसर्स पता है तो यू कैन पॉज, ठीक है, before I reveal the answer, ठीक है, तो उसके बाद आंसर कमेंट में डाल के आप फर्दर आगे चेक कर सकते हैं कि आपका आंसर सही है या नहीं। अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन जो है वो डाउटफुल है, आंसर सही नहीं है, तो आप कमेंट करके वो भी बता सकते हैं, ठीक है। तो अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर, which of the following preservation methods primarily relies on reduction of water activity, ठीक है, ऐसा कौन सा प्रिजर्वेशन मेथड है जो वाटर की एक्टिविटी की रिडक्शन पे रिलाई करता है, ठीक है, वाटर को रिड्यूस करना है वहाँ पर, वाटर की एक्टिविटी को, वो है डिहाइड्रेशन, ठीक है। डिहाइड्रेशन का मतलब आपको ऐसे भी पता है, reduction of water, reduction of water, ठीक है, या डेफिशिएंसी, डेफिशिएंसी ऑफ वाटर। तो कहीं ना कहीं जो वाटर की डेफिशिएंसी जो है Food Processing में या फूड स्टोरेज में जरूरी भी होती है। क्यों होती है? वाटर को रिमूव किया जाता है इसमें, जिससे वाटर की एक्टिविटी कम हो और जितने भी स्पॉइलेज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर की वजह से बढ़ते हैं, उनकी रिडक्शन हो या वो खत्म हो जाए, ठीक है, क्योंकि मॉइस्चर की वजह से क्या होता है, फूड जो है वो स्पॉइल हो रहा है, ठीक है, सड़ रहा है, ठीक है, तो इसलिए वाटर कंटेंट जो है उसको कम करने के लिए डिहाइड्रेशन जो प्रोसेस है इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है, प्रिजर्वेशन मेथड है ये, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, which enzyme is responsible for browning of fruits and vegetables when cut and expose to air. कौन सा एंजाइम यहाँ पर, ठीक है, एंजाइम मैंने क्या बताया था, रिएक्टिव होते हैं, दे आर रिएक्टिव। कौन सा एंजाइम जो है वो रिएक्टिव है, सॉरी रिस्पॉन्सिबल है, जिससे फ्रूट्स जो हैं वो ब्राउन हो जाते हैं और वेजिटेबल्स भी ब्राउन हो जाते हैं जब उनको काटा जाता है और उसके बाद वो एक्सपोज होते हैं एयर पे, ठीक है। मतलब यहाँ पर एयर की बात हो रही है तो ऑक्सीडेशन हो रही होगी कहीं ना कहीं मेरे ख्याल से, अभी देखते हैं आगे, ठीक है। आपने एप्पल का देखा होगा, एप्पल को जब हम काटते हैं, ठीक है, थोड़ी देर के लिए अगर हम उसको वैसे ही रख देंगे तो वो ब्राउन हो जाते हैं, जहाँ पर भी कट पार्ट होता है उनका वहाँ पर ब्राउन हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो एंजाइम है, कौन सा एंजाइम जो है वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो वो है पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज, ठीक है। पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज जो है ये एंजाइम क्या करता है, कैटलाइज करता है ऑक्सीडेशन को। कैटलाइज, कैटलाइज का मतलब होता है फास्टन करना, ठीक है। ऑक्सीडेशन प्रोसेस जो भी होती है आ, उन सरफेसेस पे उनको फास्टन कर देते हैं। यहाँ पर कौन सा एंजाइम, पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज, ठीक है।
जितने भी फिनोलिक कंपाउंड्स होते हैं फ्रूट्स और वेजिटेबल में उनकी ऑक्सीडेशंस को, ठीक है, जिसकी वजह से ब्राउनिंग होती है। ये ये इसका क्या है रिजल्ट है, या हम इसको डिटरमाइन कर सकते हैं कि ब्राउनिंग की वजह से क्या हो रहा है वहां पर, ऑक्सीडेशन हो रही है फिनोलिक कंपाउंड्स की, ठीक है। तो फिनोलिक कंपाउंड्स की जब भी ऑक्सीडेशन होगी तो जो ब्राउनिंग होगी इससे हम पता लग, लगा सकते हैं, ठीक है। तो एंजाइम कौन सा इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज, ऑप्शन सी जो है आपका सही आंसर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, which food borne pathogen is commonly associated with improperly canned foods, ठीक है। जो इम्प्रॉपरली कैंड फूड्स होते हैं, मतलब उनकी कैनिंग जो है एक हिसाब से स्टोरेज जो है वो प्रॉपर नहीं हुई होती है, ठीक है, तो उस टाइम पर कौन सा फूड बॉर्न पैथोजन जो है वो वहां पर रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। तो वो है हमारा क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम, ठीक है। क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम ये क्या करता है, बोटुलिनम टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है, ठीक है, एनारोबिक कंडीशंस में। एनारोबिक कंडीशंस का मतलब हुआ विदाउट ऑक्सीजन, ठीक है, in the absence of oxygen, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है, ये ज्यादातर कहाँ पर होता है, ये कैंड जो इम्प्रॉपरली कैंड फूड्स होते हैं उनमें, और इनसे होती है बॉटुलिज्म पॉइजनिंग, ठीक है। ये कंडीशन है, अगर ये पॉइजनिंग होगी तो आपको जो सिम्टम्स आएंगे वो सिम्टम्स आएंगे पेन, पेन इन एब्डोमेन, ठीक है, उसके बाद कॉन्स्टिपेशन होगी और उसके बाद वॉमिटिंग होगी, ठीक है, या एसिडिटी भी हो सकती है आपको, ठीक है, नॉइजिया हो सकता है, ठीक है, ये कुछ फटीग हो सकता है। तो ये कुछ सिम्टम्स हैं बॉटुलिज्म पॉइजनिंग के। तो कौन सा पैथोजन एसोसिएटेड है इम्प्रॉपरली कैंड फूड्स में, ठीक है, तो वो है क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम, ठीक है, ये ऑप्शन सी आपका सही आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं, which of the following is not a function of food packaging. Food packaging का इन सब में से कौन सा फंक्शन नहीं है, ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा आपका एनहेंसमेंट ऑफ न्यूट्रिशनल वैल्यू। ये इसका फंक्शन नहीं है पैकेजिंग का, क्योंकि न्यूट्रिशनल वैल्यू को एनहेंस करने के लिए हम एडिटिव्स या एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो उनको ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये फूड पैकेजिंग का जो फंक्शन नहीं है, ठीक है। कंटेमिनेशन से तो बचाता है, प्रेजर्वेशन रखता है, फ्रेशनेस रखता है, ठीक है, इंफॉर्मेशन भी कंज्यूमर्स को प्रोवाइड करती है फूड पैकेजिंग, लेकिन न्यूट्रिशनल वैल्यू नहीं बढ़ा सकती, ठीक है। तो पैकेजिंग जो है प्रोटेक्ट कर सकती है, प्रिजर्व कर सकती है, लेकिन इनहेंस नहीं कर सकती न्यूट्रिशनल वैल्यू को, ठीक है। इसलिए ऑप्शन सी जो है आपका सही आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। What is the purpose of pasteurization in milk processing? सबको पता है पॉस्चराइजेशन का मिल्क Processing में क्या पर्पस होता है, तो माइक्रोबियल लोड जो भी है उसको रिड्यूस करता है, ठीक है। इससे क्या होगा, हीटिंग, फिलहाल तो हम हीट करते हैं मिल्क को कुछ एक स्पेसिफिक टेम्परेचर में, ये आप कमेंट करके बताएंगे कि कितने टेम्परेचर तक, ठीक है, कितने टेम्परेचर तक हम आ, आ, मिल्क को हीट करें, ठीक है, जिसकी वजह से जितने भी हार्मफुल बैक्टीरियाज जो हैं वो ख़त्म हो जाएं और उसकी शेल्फ लाइफ जो है और सेफ्टी जो है वो भी इंश्योर हो जाए, ठीक है। शेल्फ लाइफ बढ़ेगी और सेफ्टी इंश्योर होगी, ठीक है, ये आप कमेंट करके बताएंगे। तो इसका आंसर है to reduce microbial load. Next आगे बढ़ते हैं। Which of the, uh, which method of heat transfer occurs through direct contact between a heat source and the food source? कौन सा heat transfer method, heat transfer जो है uh, उसका मेथड जो है वो ऑकर होता है जब डायरेक्ट कांटेक्ट होता है हीट सोर्स का और फूड की सरफेस का, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा आपका कंडक्शन मेथड है, ठीक है। कंडक्शन एक मेथड है जिससे जो हीट जो है वो डायरेक्ट आपकी जो डिफरेंट सरफेसेस की जो डिफरेंट सरफेसेस जो होती हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से ये आपका पैन है, ठीक है, ये आपका पैन है और ये नीचे से आपकी गैस की फ्लेम्स है, ठीक है। तो ये आ गया आपका सोर्स, सोर्स है, ठीक है। इसका जो टेम्परेचर है वो हाई रहेगा यहाँ पर, ठीक है, इसका टेम्परेचर पहले तो लो रहेगा and this is food surface, ठीक है, ये फूड सरफेस है, यहाँ पर इसके अंदर कुछ फूड होगा, इनका टेम्परेचर अलग होगा। तो इधर से जब इधर के लिए जो हीट ट्रांसफर होगी, ट्रांसफर जो होगी हीट, उसको बोलेंगे हम कंडक्शन, ठीक है। तो यही एक मेथड है हीट ट्रांसफर का। बाकी के जो ये मेथड है ना, कन्वेक्शन, रेडिएशन, इंडक्शन, ये आप कमेंट करके बताएंगे, बहुत ईजी है, ठीक है। तो आपका थोड़ा सा साइंस का जो रिवीजन भी हो जाएगा यहाँ पर, कन्वेक्शन क्या होता है, रेडिएशन क्या होता है और इंडक्शन क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। What is the primary purpose of emulsifiers in food processing? Emulsifiers जो है कुछ इस तरीके के प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके के प्रोडक्ट्स होते हैं जो इमल्शन क्रिएट करते हैं, ठीक है, अभी आग, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। क्या पर्पस होता है इमल्सीफायर्स फायर्स का फ़ूड Processing में? तो स्टेबलाइज करना mixtures of immiscible substances. Immiscible substances कौन से होते हैं? जो प्रॉपरली नॉट प्रॉपरली मिक्सेबल, ठीक है, जो प्रॉपरली मिक्स ना हो पाए, ठीक है। जैसे आप आ, पानी लेंगे, ठीक है, मान के चले वाटर है, ठीक है, और उसके ऊपर आप यहाँ पर ऑयल जो है, ऑयल को डालेंगे, जब आप ये ऑयल ऊपर तैरेगा वो प्रॉपरली मिक्स नहीं होता है। तो इसका मतलब क्या है, water and oil are immiscible substances, ठीक है। तो इमल्सीफायर्स का वहाँ पर क्या रोल रहता है, क्या पर्पज रहता है फ़ूड Processing में? तो जो मिक्सचर है इमिसिबल सब्सटेंसेस का, उनको स्टेबलाइज करना। इमल्सीफायर्स क्या करते हैं? इमल्सीफायर्स आप देखना, जो आपका पेंट वगैरह होता है ना, पेंट जो घरों में पेंट करते हैं, तो उनमें भी इमल्सीफायर्स डाले जाते हैं, ठीक है, इमल्शंस होती हैं, ठीक है। ये क्या हेल्प करते हैं आपको, स्टेबलाइज करते हैं इमल्शंस को by reducing the interfacial tension between immiscible phases, ठीक है। जो भी इंटरफेशियल टेंशन होती है जिससे कि वो मिक्स नहीं हो पाते, ठीक है, ऑयल और वाटर की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, तो ये मिक्स नहीं हो पाते, ठीक है। जैसे such and oil and water यहाँ पर बोल दिया, तो उसको क्या करते हैं यहाँ पर ये स्टेबलाइज करते हैं। जैसे आपकी मायोनीज जो होती है, जो आप मोमोज वगैरह के साथ जो खाते हैं मायोनीज, तो उसमें फैट कंटेंट होता है, ठीक है, या ऑयल कंटेंट होता है उसमें, तो मगर वो दिखता आपको सेम ही है ना, वाइट कलर की होती है, वाइट होती है, लेकिन आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि यहाँ पर ऑयल कहाँ पर है और बाकी के जो सब्सटेंसेस यूज होते हैं उसमें वो कहाँ पर है, क्योंकि उसमें एमल्सीफायर्स डाले होते हैं, ठीक है, और सलाद की जो ड्रेसिंग्स होती हैं जितनी भी, ठीक है, उनको उनमें यूज होता है, ठीक है। Which of the following is an example of physical food preservation method? कौन सा एक एग्जाम्पल है जो फिजिकल फूड प्रिजर्वेशन मेथड की एक एग्जाम्पल है? तो ये है वैक्यूम पैकेजिंग, ठीक है, वैक्यूम पैकेजिंग, ठीक है। ये क्या करता है कि एयर जितनी भी होगी उसको रिमूव कर देता है, जो भी फूड के अराउंड, फूड प्रोडक्ट के अराउंड होगी, जिससे डिटराइटेशन जो भी होगी caused by aerobic micro organisms और ऑक्सीडेशन जो होगी वो स्लो हो जाएगी, ठीक है, स्लो हो जाएगी। लेकिन कुछ हद तक जो है आ, कभी कुछ कंडीशंस आती हैं, जैसे कि वैक्यूम पैकेजिंग तो होती है, लेकिन अगर उसमें कोई होल आ गया, ठीक है, या टीयर अप हो गया, तो उस टाइम पे ऑक्सीडेशन भी होगी और एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होंगे वो डेटोरेशन कर देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आप एक चिप्स का पैकेट है, आप कभी भी जो जिनमें गैस नहीं होती, विदाउट गैस जिसको हम कहते हैं सिंपल भाषा में, वो आप खरीदते नहीं हैं। वो इसी वजह से नहीं खरीदते हैं क्योंकि एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो वहाँ पर उसकी डिटोरेटेशन कर रहे शुरू हो जाते हैं और ऑक्सीडेशन भी वहाँ पर होती है, ठीक है। Next, which is the primary function of antioxidants in food? Food में एंटीऑक्सीडेंट्स का क्या प्राइमरी फंक्शन है? तो शेल्फ लाइफ को इंप्रूव करना, ठीक है, एक्सटेंड शेल्फ लाइफ। इससे क्या होता है एंटीऑक्सीडेंट्स से? एंटीऑक्सीडेंट्स नाम से ही पता चल रहा है, एंटीऑक्सीडेंट्स, एंटी ऑक्सीजन, इससे क्या होगा, ऑक्सीडेशन रिएक्शन जो होगी वो स्लो डाउन हो जाएगी, जिससे शेल्फ लाइफ जो है वो ज़्यादा हो सकती है और क्वालिटी भी मेंटेन रहेगी, ठीक है। Which type of food processing involves the use of high pressure to preserve food? कौन सी फूड Processing है जिसमें हाई प्रेशर का यूज होता है, ठीक है। तो हाई प्रेशर Processing, नाम ही इसका हाई प्रेशर Processing है, ठीक है। इसमें क्या होगा, हाई प्रेशर में फूड को रखा जाएगा, जिससे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होंगे वो इनएक्टिव हो जाएँगे, एंजाइम्स वो भी इनएक्टिव हो जाएँगे, उससे भी शेल्फ लाइफ बढ़ेगी और न्यूट्रिएंट्स और फ्लेवर जो हैं वो प्रिजर्व रहेंगे, ठीक है। Next, which of the following is not a function of sugar in food processing? Food, food processing में शुगर का क्या फंक्शन नहीं है, ठीक है। फ्लेवर इन्हेंसमेंट तो वो करता ही है, ठीक है, मॉइस्चर रिडक्शन भी करता है, प्रिजर्वेशन भी करता है, शुगरिंग एक प्रिजर्वेशन टेक्निक है। पीएच एडजस्टमेंट जो है ये इसका फंक्शन नहीं है, ठीक है। शुगर जो है पीएच को अफेक्ट कर सकती है इनडायरेक्टली, जैसे वो अगर एसिड्स या बेसिस के साथ अगर रिएक्ट करे, लेकिन इसका जो प्राइमरी फंक्शन जो है फूड Processing में वो प्रिजर्वेशन है या फ्लेवर इन्हेंसमेंट है और मॉइस्चर रिटेंशन है, ठीक है। Next, which method of uh, food preservation relies on the inhibition of microbial growth by lowering the pH of the food? ठीक है, कौन सा ऐसा फूड प्रिजर्वेशन मेथड है जिससे uh, जो जिसमें माइक्रोबियल ग्रोथ जो है वो जरूरी है, माइक्रोबियल ग्रोथ उसमें होनी चाहिए और पीएच जो है फूड की वो लोअर करता है, वो है आपका फर्मेंटेशन, ठीक है, जिसमें शुगर्स को अल्कोहल में या ऑर्गेनिक एसिड्स में कन्वर्ट किया जाता है through micro organism, micro organisms की हेल्प से, ठीक है। और इससे क्या होगा, पीएच भी लो हो जाती है और स्पॉइलेज और पैथोजेनिक बैक्टीरिया जो है उनको इनहिबिट करता है, ठीक है। ये भी एक फूड प्रिजर्वेशन टेक्निक है फर्मेंटेशन, ठीक है। Next, what role do enzymes play in food processing? Food processing में एंजाइम्स क्या रोल प्ले करते हैं यहाँ पर? तो दे एक्सेलरेट केमिकल रिएक्शंस, ठीक है। कहीं कहीं पर फूड Processing में जरूरी हो जाता है कि एंजाइम्स जो हैं वो फूड Processing में रोल प्ले करते हैं, जहाँ पर हमें केमिकल रिएक्शंस जो हैं उनको एक्सेलरेट करना होता है। एक्सेलरेट तभी कर सकते हैं ये आ, क्योंकि ये कैटलिस्ट होते हैं, मैंने पहले बताया, ठीक है, स्पीड अप कर देते हैं केमिकल रिएक्शंस को। जितनी भी बायोकेमिकल रिएक्शंस होती हैं, जैसे राइपनिंग है, फर्मेंटेशन है, ठीक है, क्योंकि कहीं कहीं पर राइपनिंग की भी ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, फर्मेंटेशन में और डिग्रेडेशन प्रोसेसेस जितनी भी होती हैं उसमें एंजाइम्स जितने भी होंगे आपके, ठीक है, वो एक्सेलरेट करेंगे आपकी केमिकल रिएक्शंस को, जिससे फूड फ्लेवर भी अफेक्ट होता है, टेक्सचर भी अफेक्ट होता है और न्यूट्रिशनल वैल्यू में भी अंतर आता है, ठीक है। Which of the following is not a factor affecting the rate of food deterioration? कौन सा इनमें से ऐसा फैक्टर है, ठीक है, जिससे जो फूड डेटोरेशन है उस उस पर अफेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो पार्टिकल का साइज, ठीक है, ये डायरेक्टली अफेक्ट नहीं करता है, ठीक है, जैसे टेम्परेचर करता है डायरेक्टली अफेक्ट, उसके बाद ऑक्सीजन करता है, ह्यूमिडिटी करती है, जिनसे केमिकल रिएक्शंस और माइक्रोबियल रिएक्शंस जो है वो एक्सेलरेट होती है। तो इसमें पार्टिकल साइज जो भी है, पार्टिकल साइज वो मैटर नहीं करता यहाँ पर, ठीक है। Which method of preservation involves the removal of microorganisms by passing food through a heated chamber? Heated chamber में से पास करवाते हैं हम फूड को, जिससे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो रिमूव हो जाते हैं। तो वो है स्टेरिलाइजेशन, स्टेरिलाइजेशन जिसमें जो जितने भी ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनको किल कर दिया जाता है, ठीक है। हाई टेम्परेचर में फूड को रखा जाता है और जितने भी ऑर्गेनिजम्स जो हैं उनको मार दिया जाता है, ख़त्म कर दिया जाता है, जिससे लॉन्ग टर्म प्रिजर्वेशन और सेफ्टी बरकरार रहे, ठीक है। Next, what is the purpose of adding sodium nitrite? इसका जो केमिकल uh, फॉर्मूला जो है, केमिकल फॉर्मूला वो कमेंट करके बताएंगे, ठीक है, सोडियम नाइट्राइट का। तो पर्पस क्या होता है सोडियम नाइट्राइट को प्रोसेस्ड मीट्स में ऐड करने के लिए? तो माइक्रोबियल ग्रोथ को इनहिबिट करने के लिए, ठीक है। सी पार्ट इसका सही आंसर है। मीट्स में एज अ प्रिजर्वेटिव डाला जाता है, जिससे हार्मफुल बैक्टीरिया जैसे क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम जो है ये बढ़े ना, और क्योर्ड To give cured meats their characteristic pink colour and flavour. ठीक है, मीट्स का कलर जो होता है वो पिंक रहता है, ठीक है, तो वो बरकरार रहे उनका कलर और उनका फ्लेवर जो है वो बरकरार रहे, इसलिए सोडियम नाइट्राइट का यूज किया जाता है। ठीक है, ये पैकेजिंग में भी इस्तेमाल होता है, ठीक है, जो मीट की पैकेजिंग होती है खासकर। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Which type of food processing involves the controlled application of heat to extend self shelf life while preserving sensory qualities. कुछ सेंसरी क्वालिटीज जो होती हैं फूड में उनको प्रिजर्व करने के बाद प्रिजर्व रखना है और साथ में एक्सटेंड भी करना है शेल्फ लाइफ को, ठीक है, तो और हीट को उसमें अप्लाई करना है, तो कौन सा ऐसा फूड Processing है वो, वो है पॉस्चराइजेशन। ठीक है, ये हमने डिस्कस भी कर दिया यहाँ पर मिल्क के लिए। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। What is the primary purpose of adding antioxidants to fats and oils. Antioxidants की पहले बात भी हुई, लेकिन वो फूड के साथ थी, ठीक है, वहाँ पूरे फूड की बात करी, यहाँ पर सिर्फ फैट्स और ऑयल्स की बात की जाती है। एंटीऑक्सीडेंट्स को क्यों ऐड किया जाता है फैट्स और ऑयल्स में, तो रेंसिडिटी, ठीक है, रेंसिडिटी को प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है, और इसका जो प्रोडक्ट की क्वालिटी जो होगी और शेल्फ लाइफ जो होगी वो भी मेंटेन रहेगी। ठीक है, तो एंटीऑक्सीडेंट्स इसलिए फैट्स और ऑयल्स में डाले जाते हैं। Next, which type of food processing involves the removal of moisture from the food products at low temperature. ठीक है, लो टेम्परेचर में मॉइस्चर जो है, मॉइस्चर जो है उसको रिमूव करना है। ठीक है, मॉइस्चर को रिमूव करने का तो एक तो मेथड ये था डिहाइड्रेशन, ये हमने डिस्कस किया, लेकिन ये नहीं है इसका आंसर। लो टेम्परेचर की बात की जा रही है यहाँ पर, लो टेम्परेचर में आप मॉइस्चर को रिमूव कर रहे हो लो टेम्परेचर में, तो इसका आंसर रहेगा आपका फ्रीज ड्राइंग। ठीक है, फ्रीज करते हैं फूड को और उसके बाद जितनी भी आइस क्रिस्टल्स बनती हैं सब्लिमेशन से उसको रिमूव कर दिया जाता है, जिससे एक ड्राई स्टेबल प्रोडक्ट बनता है और मिनिमल डैमेज होता है टेक्सचर और न्यूट्रिएंट्स में। ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा freeze drying. Thank you so much for watching. अगर आपकी कोई क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस हैं प्लीज कमेंट। ठीक है, इस वीडियो के बाद I request you all to like, share, share भी किया करो। बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जिनके पास सही वीडियोस नहीं पहुंचती, ज़रूरी वीडियोस नहीं पहुंचती, तो उनको पहुंचा दो और सब्सक्राइब करें जितने भी नए हैं। ठीक है, अगर कोई क्वेश्चंस हैं मैं हमेशा बताता रहता हूँ, कमेंट कर दो। ठीक है, हमारी ई बुक्स जो हैं, ई बुक्स को डाउनलोड कर लो। अभी अभी टाइम है, अब इलेक्शंस ख़त्म हो जाएंगे तो कोई भरोसा नहीं, कभी भी एग्जाम हो सकता है। ठीक है, ई बुक जो हमारा ऑनलाइन कंटेंट है, ठीक है, ई बुक्स की फॉर्म में है, जो भी हमारी ऐप है जो Jupiter Classes, वहाँ से डाउनलोड कर लो, ठीक है। हमारे मॉक टेस्ट जितने भी हैं, मॉक टेस्ट में पार्टिसिपेट करो, ठीक है। वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको, जैसे ई बुक्स जो हैं वो first three participants, first three जो पोजीशंस होती हैं उन पे उनको फ्री मिलती हैं, ठीक है। तो आप जाएँ वहाँ पर, वहाँ पर पार्टिसिपेट करें, मज़ा आता है, ठीक है। कंपटीशन में, कंपटीशन का पता लगता है, ठीक है। अगर कोई और क्वेरीज हैं आपकी तो ईमेल कर सकते हैं आप, ठीक है। और व्हाट्सएप मेरा ये है, व्हाट्सएप पे आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं। कॉल कोई नहीं करेगा, सिर्फ मैसेज करेंगे। फिलहाल मैसेज, मैसेज भी अभी तक किसी ने नहीं किया है, ठीक है। ये मैं इसलिए कहता हूँ आप लोगों, लोगों को मैसेज करने के लिए, क्योंकि जो ग्रुप्स आपके बने हुए हैं, टेलीग्राम के ग्रुप्स बने हुए हैं और उसके बाद जो व्हाट्सएप के ग्रुप्स बने हुए हैं, वहां पर आप क्वेश्चंस नहीं पुटअप कर सकते, क्योंकि उसकी अथॉरिटी सिर्फ हमें है कि हम ही कुछ, कुछ ना कुछ अपलोड कर सकते हैं या लिख सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी एस्पिरेंट्स हैं वो मैसेज कर दें, पर्सनल मैसेज कर दें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बाकी खुश रहो, आबाद रहो, चाहे पंजाब रहो चाहे गाजियाबाद रहो। Thank you so much.